तो बच्चों स्वागत है आप लोगों का Class 9 के मैथ्स में। और हम लोग इस Class 9 में हम लोग त्रिभुज को पढ़ रहे हैं और इस त्रिभुज का आप लोगों के लिए चौथा लेक्चर है, यानी कि पहले तीन लेक्चर के माध्यम से हम लोग एक्सरसाइज 7.1 तक को बना चुके हैं और आज इस लेक्चर में हम लोग एक्सरसाइज 7.2 के प्रॉब्लम को बनाने जा रहे हैं। तो एक्सरसाइज 7.2 के प्रॉब्लम को बनाने से पहले हम लोग जो है इस प्रमेय को पढ़ने जा रहे हैं। तो ये प्रमेय आपका जो है 7.2 है और ये आपका प्रमेय 7.3 है। तो बच्चों निश्चित रूप से आप अपने सामने अपनी बुक को निकाल लेंगे, हम देखने तो नहीं जाएंगे लेकिन आप निकाल जरूर लीजिएगा ईमानदारी के साथ, और एक कॉपी साथ में रख लीजिएगा ताकि आप जो है अपने बुक में इस थ्योरम को देखिए। थ्योरम कहने का मतलब प्रमेय 7.2 को देखिए और इसमें क्या कह रहा है इसको समझिए। एक समद्विबाहु त्रिभुज एक समद्विबाहु त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। समद्विबाहु त्रिभुज किसको कहते हैं कि ऐसा त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं जो हैं बराबर हो, यानी कि मान लेते हैं कि ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें ए बी भुजा जो है ए सी के बराबर है। तो यहाँ पर जो कुछ भी दी लेते हैं हम लोग उसको मानते हैं। माना कि ए बी सी एक क्या है आपका समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें दो भुजा तो बराबर होगा ही, जिसमें ए बी जो है ए सी के बराबर है। तो यहाँ पर हमको क्या सिद्ध करना है, तो यहाँ पर हमको सिद्ध करना है करना है कि ए बी का सम्मुख कोण जो है आपका ए बी के सामने देखिए कौन सा कोण है, सी है, और ए सी के सामने कौन सा कोण है आपका, बी है, यानी कि कोण सी जो है कोण बी के बराबर होगा। यही चीज हमको क्या करना है, प्रूव करना है। तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग इसमें रचना लेते हैं। क्या लेते हैं, रचना लेते हैं। इस रचना में क्या डालना है कि हम लोग यहाँ से कोण ए का एक समद्विभाजक खींच लेते हैं कि कोण ए को जो है दो बराबर भागों में यह बांटती हो। तो यहाँ पर लिखते हैं कि कोण ए का समद्विभाजक, समद्विभाजक ए डी खींचा गया है ना, खींचा गया। ओके, खींच दिए हम लोग। अब देखिए कि यहाँ पर हम लोग सोचते हैं त्रिभुज ए बी डी में तथा त्रिभुज ए सी डी में दोनों को लेकर सोचते हैं। ये ए बी जो है ए सी के बराबर है, ए बी जो है ए सी के बराबर है। क्यों? क्योंकि यह त्रिभुज जो है समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर ए सी होता है। तो इसीलिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, दिया गया है। क्या लिखेंगे, दिया गया है भैया।
उसके बाद ए बी बराबर ए सी हो गया। अब देखिए कि यहाँ पर ये कोण जो है आपका इधर वाला कोण और इधर वाला कोण दोनों बराबर होगा ही, क्योंकि यहाँ पर हम समद्विभाजक खींचे हैं। तो कोण ए बराबर कोण बी जो है यह आपका किससे आ गया, रचना से आ गया, ठीक है। उसके बाद देखिए ए डी और ए डी दोनों में है, ए डी और ए डी आपका दोनों में है, तो यह जो है क्या है, कॉमन है। कॉमन को हिंदी में क्या कहते हैं, उभयनिष्ठ कहते हैं। समझ गए बात को? इंग्लिश, हिंदी में इंग्लिश को घुसा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इंग्लिश में हिंदी को नहीं घुसा सकते हैं, इसीलिए कोई दिक्कत नहीं है, कॉमन लिख सकते हैं आप लोग। अब इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, त्रिभुज ए बी डी को सर्वांगसम बोल देंगे त्रिभुज ए सी डी के, ए सी डी के सर्वांगसम बोल देंगे। किस रूल से बोलेंगे इसको, हम लोग बोलेंगे कौन सा रूल, ये एस ए एस रूल से यह जो है सर्वांगसम हो जाएगा, ठीक ना। अब यह जब दोनों त्रिभुज आपका सर्वांगसम हो गया तो बी कोण जो है सी के बराबर हो जाएगा कि नहीं, बी कोण जो है सी के बराबर हो जाएगा कि नहीं। यहाँ पे लिखेंगे अतः कोण बी बराबर कोण सी, किस रूल से, बाय सीपीसीटी से, किससे, बाय सीपीसीटी से यह जो है दोनों बराबर हो जाएगा। और यही चीज हमको प्रूव करना था, सी बराबर बी कहो या बी बराबर सी कहो, बात तो बराबर ही है। तो इस तरह से हम लोग प्रूव कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा कि यह जो प्रमेय 7.3 है ये ठीक इसका विलोम है। ये क्या कहता है कि किसी त्रिभुज में बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएं, किसी त्रिभुज में बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएं बराबर, अ, होती हैं। ये क्या कहता है कि पहले एगो त्रिभुज है और इसमें दो गो कोण बराबर है, कौन कौन बराबर है, यह बी और सी बराबर है, है ना। तो बी का जो सम्मुख भुजा है ए सी और कोण सी का जो सम्मुख भुजा है आपका ए बी, यह भी बराबर होगा। तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग क्या कहते हैं, ठीक इसी तरह से हम लोग इसको भी प्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग सिर्फ इसका स्टेटमेंट याद रखिए, इसके प्रूफ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें क्या, अगर आप इसको याद रख लेते हैं कि एक समद्विबाहु त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, तो उसी तरह से इसका विलोम यहाँ पर अगर किसी त्रिभुज में बराबर कोण हो तो उसकी सम्मुख भुजाएं जो होती हैं वह आपका बराबर होती है, यानी कि दो भुजा बराबर हो गया तो इसका मतलब वो समद्विबाहु त्रिभुज बन गया। तो इस दोनों को याद आप लोग जरूर रखेंगे। इसको आप लोग यहाँ पर वीडियो को रोककर इत्मीनान से लिख लीजिए, अपनी कॉपी में लिख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग एक्सरसाइज 7.2 में बढ़ते हैं।
तो बच्चों आइए अब हम लोग प्रश्नावली 7.2 के प्रॉब्लम को बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने से पहले जो बात याद रखना है आप लोगों को वो यह है कि अभी जो आपको हमने प्रमेय पढ़ाया, प्रमेय 7.2, इसका स्टेटमेंट आप बढ़िया से याद रखिए कि त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण जो होते हैं बराबर होते हैं और उसी का विलोम कि किसी त्रिभुज के बराबर कोणों की सम्मुख भुजाएँ जो होती हैं वह बराबर होती हैं। इसके बावजूद आपको पिछले वीडियो में हमने सर्वांग समता की दो कसौटी बता दिया है। तो एक एस ए एस कसौटी आपको याद रखना है और ए एस ए कसौटी याद रखना है। और ए एस को ए एस ए को ए ए एस भी आ, कह सकते हैं और एस ए ए भी कसौटी कह सकते हैं। होता यूँ है कि जैसे मान लिया जाए कि ये आपका एक त्रिभुज है और ये आपका दूसरा त्रिभुज है, तो हमारा ये ए बी सी एक त्रिभुज है, ये पी क्यू आर एक त्रिभुज है। अगर ये कोण इस कोण के बराबर, ये भुजा इस भुजा के बराबर और ये कोण इस कोण के बराबर, तो यहाँ ए एस ए होता है, ए एस ए होता है, तो ये ए एस ए हो गया। अब यहाँ पर थोड़ा सा अलग हटके सोचते हैं कि किसी भी त्रिभुज का दो कोण अगर मालूम हो आपको तो तीसरा कोण बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। किसी भी त्रिभुज का दो कोण मालूम हो तो तीसरा भी आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। तो यह भी बड़ी आसानी से आपका निकल जाएगा। अब क्या होता है कि कभी-कभी हमको इधर वाला एंगल दिया रहे और इधर वाला एंगल दिया रहे, है ना, ये नहीं दिया रहे और एक साइड ये दिया रहे, तो उसी कंडीशन में यह ए एस ए हो जाता है, ए ए माफ करेंगे ए ए एस हो जाता है। पहले एक एंगल मिला, फिर बाद में एक एंगल मिला, फिर एक आपको साइड मिल गया। अब कभी-कभी होता है क्या कि जैसे ये एंगल आपको दे दिया, फिर उसके बाद जो है माफ करेंगे ये आपको साइड दे दिया, फिर ये एंगल आपको दे दिया, फिर ऐसा देखें कि ये एंगल मिल गया हमको, ये एंगल नहीं मिला, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि पहले साइड मिला, फिर आपको एंगल मिला, फिर आपको एक एंगल मिला, तो इस स्थिति में एस ए ए क्राइटेरिया यहाँ पर लागू हो जाता है। किसके लिए? इस कंडीशन में कि ए एस ए रहे तो ए ए एस भी चलेगा और एस ए ए भी चलेगा। उसके बाद ध्यान रखिएगा एस ए एस जो है आपका इकलौता है, एस एस ए नहीं चलेगा, एस एस ए नहीं चलेगा। ऐसा रहे तो हम उसको सर्वांगसम नहीं कह सकते हैं। अब मान लीजिए एगो एंगल मिल गया, दो गो साइड मिल गया, तो इस स्थिति में भी हम उसको सर्वांगसम नहीं कह सकते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि एस ए एस एक ही तरह से यूज होता है और ए एस ए हम लोग तीन तरह से यूज कर सकते हैं।
तो इस चीज़ को ध्यान में रखने के बाद अब हम लोग चलते हैं प्रश्नावली 7.2 पर। तो 7.2 में आप देख रहे हैं क्या कि दिया गया है एक समद्विबाहु त्रिभुज ए बी सी जिसमें ए बी बराबर ए सी है और कोण बी और कोण सी के समद्विभाजक परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। ए और ओ को जोड़िए, दर्शाइए कि O B equal to O C, O A कोण ए ओ कोण ए को समद्विभाजित करता है। तो इसमें दिया क्या गया गया है, ध्यान से समझिएगा। इसमें दिया गया आपको क्या कि A B equal to A C, यह A B equal to A C दिया गया। वो कोण बी और सी का समद्विभाजक परस्पर बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो बी का समद्विभाजक, बी जितना बड़ा कोण है इसको आधा आधी बांट लीजिए और एक लाइन इस तरह से बढ़ा दीजिए। उसके बाद सी का भी समद्विभाजक हम लोग इस तरह से बढ़ा दिए। तो ये जो है कहाँ पे मिल गया, ओ पे मिल गया। कहाँ पे मिल गया, ये ओ पे मिल गया। तो उसके बाद ये प्रूफ करने के लिए कहता है कि O B equal to O C, यहाँ से ओ बी और यह ओ सी जो है आपका क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो इसको हम प्रूफ करेंगे, लेकिन यह दूसरा को भी देख लेते हैं। ए ओ कोण ए को समद्विभाजित करता है। अब क्या कर दिए, ए ओ को हम लोग मिला दिए। अब यह जो ए ओ है, इधर वाला कोण और इधर वाला कोण को हम लोगों को यह समद्विभाजित कर देता है, ये प्रूफ करना है। तो यहाँ सबसे पहला नंबर प्रूफ करने के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं कि ए बी इक्वल टू आपका ए सी दिया गया है, यानी कि A B equal to A C दिया गया है। और हम लोग जानते हैं कि त्रिभुज की बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, तो ये दोनों बराबर भुजा है, इसके इसका सम्मुख कोण सी है आपका और ए सी का सम्मुख कोण आपका बी है। अब क्या किए हम लोग, कोण सी को भी दो से भाग दे दिए और उसके बाद कोण बी को भी हम लोग दो से भाग दे दिए, यानी कि दो से भाग देने पर, भाग देने पर जो है हमको ये चीज़ मिलता है। अब यहाँ पर सोचिए कि अगर कोण सी को आप आधा कर दीजिएगा तो यही कोण न मिलेगा, क्योंकि यह जो लाइन है आपका ओ सी, ओ सी क्या करता है, समद्विभाजक है इस कोण का, और सी का आधा कर दिए तो हमको ये कोण मिल जाएगा, यानी ओ सी बी मिल जाएगा हमको, यानी कि ओ सी बी मिल जाएगा हमको। उसके बाद बी हमारा देख रहे हैं पूरा है और इसका आधा, तो इसका आधा यही हो जाएगा, ओ बी सी हो जाएगा, यह ओ बी सी हो जाएगा। अब फिर से इसके विलोम पर चलते हैं हम लोग। विलोम में कहता है 7.2 का विलोम किसी त्रिभुज के बराबर कोण, तो यहाँ पर देखिए दोनों कोण बराबर हैं कि सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, तो यह जो आपका कोण है इसकी सम्मुख भुजा कौन सी है आपका ओ सी है, तो यह आपका ओ सी हो गया। ओ सी बी का, ओ सी बी की सम्मुख भुजा ओ बी है, तो यहाँ आप ओ बी लिख दीजिए। उसके बाद यहाँ पर ओ बी सी का, ओ बी सी का सामने वाला भुजा कौन है आपका ओ सी है, तो यहाँ आप ओ सी लिख दीजिए। तो यही तो हमको प्रूव्ड करने के लिए कहा था पहला नंबर में, O B equal to O C, तो यही चीज़ हमारा प्रूव्ड हो गया। समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये क्या कहता है कि ये जो है समद्विभाजक है, यानी कि ई कोण ई कोण जो है बराबर है, यानी कि दूसरा नंबर में आपको ये प्रूफ करना है कि कोण बी ए ओ, देख रहे हैं ना, कोण बी ए ओ, उसके बाद कोण सी ए ओ, सी ए ओ, ये दोनों बराबर हो जाएगा, यानी कि यह जो लाइन होगा समद्विभाजक हो जाएगा। तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग त्रिभुज लेते हैं ए ओ बी में तथा त्रिभुज, त्रिभुज ए ओ सी में। तो ए ओ बी और ए ओ सी हमने ले लिया है। अब देखिए इधर वाला कोण इधर वाले कोण के बराबर है, क्योंकि बी का समद्विभाजक है ये, तो इसको मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, तो कोण ए बराबर कोण बी हो जाएगा। इसको तो हम कह सकते हैं दिया गया है, है कि नहीं। कोण क्या है ये आपका दिया गया है, चूंकि यहाँ समद्विभाजक है तो इसका आधा आधा भी दोनों इक्वल होगा। इसके बाद देखिए ओ से लेके बी तक, ओ से लेकर सी तक, ओ से लेकर बी तक, ओ से लेकर सी तक, यह भी आपका अभी हमने तुरंत प्रूफ किया, यह O B equal to O C, तो यहाँ लिखेंगे कि एभव प्रूव्ड, ऊपर में हमने इसको प्रूव्ड कर दिया है, है ना, या नहीं तो प्रमाणित है, यह प्रमाणित है, ठीक ना, ऐसे भी लिख सकते हैं आप। इसके बाद देखिए कि इसमें जो है आपका ओ ए, ओ ए जो है दोनों में कॉमन है, तो ओ ए, ओ ए जो है दोनों में कॉमन है। इसके बाद और एक चीज़ है हमारा, A B equal to A C दिया गया है, A B equal to A C दिया गया है, तो A B equal to A C आपका दिया गया है ऑलरेडी। तो हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर एक एंगल ये ए और ये बी, और इस इसको जो है, इसको अंतर्गत करने वाली भुजा ओ बी और यह ए बी, और ओ ए को हटा दीजिए, ओ ए को हटा दीजिए, इसकी ज़रूरत ही नहीं है। तो इस आधार पर यह जो त्रिभुज हो गया ए ओ बी आपका सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए ओ सी के। किस रू किस रूल से हो जाएगा? यह एस ए एस रूल से, एस ए एस नियम से जो है यह आपका सर्वांगसम हो जाएगा। और इसको देखिए, ध्यान से देख लीजिए आप कि इसको हटा देने के बाद ई को कोण ए को अंतर्गत करने वाली दो भुजा आपको मिल रही है, कोण बी को अंतर्गत करने वाली दो भुजा मिल रही है। एस ए एस का परिभाषा आप अगर आपको याद होगा तो ये समझ में आ रहा होगा। तो ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गया। तो दोनों त्रिभुज जब सर्वांगसम हो गया तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपका कोण जो है यह कोण और यह कोण, यानी कि बी ए ओ बराबर कोण सी ए ओ हो जाएगा सी पी सी टी से, है ना। सी पी सी टी से इसको हम लोग इतना लिख सकते हैं। जब ये दोनों कोण बराबर हो गया तो हम अंतिम में लिख सकते हैं अतः ए ओ कोण ए का को क्या करती है, समद्विभाजित करती है, समद्विभाजित करती है या करता है। तो यह आपका हो गया प्रूव्ड, यह सारा ये प्रॉब्लम आपका बन गया कंप्लीट। तो बच्चों इसको जो है आप लोग यहाँ पर वीडियो को रोकिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका और इसको आप लिख लीजिए। इसके बाद हम लोग चलते हैं दूसरा नंबर पे। तो दूसरा नंबर में हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर ए बी सी में ए डी भुजा बी सी पर लंब समद्विभाजक है। तो देखिए ये लंब समद्विभाजक कहने का मतलब हुआ कि लंब भी है और दोनों को बराबर भाग में यह बांट भी रही है। दर्शाइए कि त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। ए बी सी क्या है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर ए सी हो जाएगा। तो इसमें दिया यही गया है, देख रहे हैं यही दिया गया है कि ए बी सी में ए डी बी सी पर लंब समद्विभाजक है। तो लंब समद्विभाजक होता है तो 90 डिग्री का कोण बनाता है और इस दोनों को बराबर भागों में बांट देता है। तो इसका मतलब हो गया देयरफॉर यह बी डी जो है आपका किसके बराबर हो जाएगा, यह डी सी के बराबर हो जाएगा, लंब समद्विभाजक है तो। और यहाँ पर 90 डिग्री का भी कोण बनाना है। तो इसमें देखिए दो गो त्रिभुज आपको मिलता है और यहाँ पर प्रूव क्या करना है कि त्रिभुज ए बी सी जो है आपका समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज में दो भुजा आपका बराबर होती है, तो उस चीज़ को भी हम दर्शा देंगे बाद में।
अब यहाँ क्या करते हैं कि त्रिभुज ए बी डी लेते हैं और यहाँ पर हम त्रिभुज लेते हैं ए सी डी लेते हैं। तो देखिए ये ए डी जो है इसमें भी है, इधर वाले भी त्रिभुज में है और ए डी दूसरे त्रिभुज में है। ये आपका क्या है, कॉमन है। कॉमन को हिंदी में क्या कहते हैं, उभयनिष्ठ कहते हैं हम लोग, है ना। इसको लिख लीजिएगा। अब देखिए ये कोण 90 डिग्री, ये भी कोण 90 डिग्री, यानी कि कोण ए डी बी जो है, कोण ए डी सी दोनों मिलकर आपका 90 डिग्री है, यानी कि दोनों एंगल बराबर है। और इसके बाद डी बी जो है आपका, यह डी सी के बराबर है, है ना, क्योंकि लंब समद्विभाजक है यहाँ पर, यही बी डी है तो यहाँ डी बी लिखे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। डी सी है तो ये डी सी लिखा है हमने। तो एक साइड एक एंगल एक साइड मिल गया, इसका मतलब हुआ कि त्रिभुज जो है ए बी डी सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए सी डी के। किस रूल से? By S A S rule से जो है यह सर्वांगसम हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि A B equal to A C हो ही जाएगा भैया। इसका जो साइड है ए बी, इस त्रिभुज का, इस त्रिभुज का साइड ए सी के बराबर हो जाएगा किस रूल से? By C P C T से, है ना। तो यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी प्रूव्ड हो जाएगा। यही आपका कंप्लीट हो गया दूसरा नंबर। दूसरा नंबर का आपको स्क्रीन पर दिख रहा है पूरी तरह से। अब यहीं पर आप वीडियो रोकिए या स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको लिख डालिए। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। देख लीजिए ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, यही फिगर दिया गया है, जिसमें बराबर भुजाओं ए सी और ए बी। अब देखिए समद्विबाहु त्रिभुज है तो दो भुजा बराबर होगा ना, तो ए बी और ए सी इसका बराबर है। शीर्ष लंब बी ई और सी एफ खींचें तो शीर्ष लंब बी ई और सी एफ हम लोग खींच गए, खींच दिए। दर्शाइए कि ये शीर्ष लंब बराबर है। कहने का मतलब कि बी ई बराबर सी एफ हमको यहाँ पर प्रूव्ड करना है। तो अब देखिए इसका प्रूफ देखते हैं हम लोग। यहाँ पर हमारा दिया गया है, यही फिगर दिया गया है और इसमें क्या कहा गया है कि ये समद्विबाहु त्रिभुज हो गया, तो समद्विबाहु त्रिभुज हो गया तो इसमें लंब है ये आपका, और समद्विबाहु त्रिभुज में हम लोग जान रहे हैं कि यह जो ए बी होगा यह किसके बराबर होगा, ए सी के बराबर होगा, समद्विबाहु त्रिभुज है तो।
अब यहाँ सिद्ध करना है कि ये जो भुजा है आपका बी ई और ये जो है आपका सी एफ, ये दोनों बराबर है। तो इस बी ई को लेकर बनने वाला त्रिभुज देखिए बी ई ए है, क्या है, बी ई ए है, और उसके बाद सी एफ को लेकर बनने वाला त्रिभुज, तो सी एफ आपका क्या है, ए है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, सी त्रिभुज सी एफ और ए देख रहे हैं। तो इसको प्रूव करने के लिए हम लोग देखते हैं क्या कि इसमें जो है ए बी, ए बी जो भुजा है इसका, यह ए सी के बराबर है, इसका ए सी के बराबर है, एक भुजा बराबर हो गया। उसके बाद कोण ए जो है आपका दोनों में है, जैसे देखिए ये त्रिभुज में भी कोण ए आ रहा है और इस त्रिभुज में भी कोण ए आ रहा है, तो कोण ए बराबर कोण ए जो है आपका क्या है, कॉमन है। क्या है भैया, ये कॉमन है, और ये चीज़ आपको क्या है, दिया गया है। तो चलिए दो चीज़ तो हमको मिल गया। इसके बाद देखिए कि इस त्रिभुज में ये कोण 90 डिग्री का है, यानी कि कोण ई जो है 90 डिग्री है, तो यहाँ पर कोण ई बराबर कोण एफ, कोण एफ जो है यह भी आपका बराबर है। तो एक साइड और दो एंगल मिलने से, है ना, दो एंगल मिलने से कौन सा क्राइटेरिया लागू होता है आपका, एस ए ए लागू होता है। और इस तरह से ये दोनों त्रिभुज जो है क्या हो जाएगा, सर्वांगसम हो जाएगा, यानी कि त्रिभुज बी ई ए जो हो जाएगा यह सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज सी एफ ए के किस क्राइटेरिया से, बाय एस ए ए। और हमने शुरू में ही बताया था कि एस ए ए जो होता है आप लागू कर सकते हैं, ए ए एस भी लागू कर सकते हैं, ए एस ए भी लागू कर सकते हैं, तो इसमें से किसी एक को लागू कर सकते हैं। अतः हम अब क्या लिखेंगे कि यह बी ई है ना, बी ई इस त्रिभुज में एग्जिस्ट कर रहा है, बराबर सी एफ हो जाएगा। और किस रूल से, बाय सी पी सी टी से यह जो है आपका बराबर हो जाएगा। और यहीं पर हम लोग क्या लिख देंगे, प्रूव्ड लिख देंगे भैया। अब देखिए इसको जो है आप लोग अपनी कॉपी में लिख लीजिए, यहीं पर आप स्क्रीन को रोकिए और इसको उतार लीजिए। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आप देखिए क्या दिया गया है कि ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें ए सी और ए बी पर खींचे गए शीर्षलंब बी ई और सी एफ है। देखिए ए बी और ए सी पर खींचा गया लंब ए बी पर आपका सी एफ है और ए सी पर आपका बी ई है।
लंब खींचा गया है और ये नहीं बताया कि ए सी और ए बी जो है आपका बराबर है। यहाँ पर देखिए समद्विबाहु त्रिभुज नहीं बोला है, और जबकि इसका भी फिगर इसी तरह का है, लेकिन यहाँ पर समद्विबाहु त्रिभुज बोला, यही अंतर है, ध्यान दीजिएगा। तो कहता है कि दर्शाइए कि, और ये बराबर है, ये जो आपका शीर्ष लंब दिया गया है ये दोनों आपस में बराबर है। कौन कौन बराबर है? बी ई जो है सी एफ के बराबर है, है ना। तो अब क्या कहता है, ए बी ई देख रहे हैं, ए बी ई और ए सी एफ और ए सी एफ ये दोनों जो है सर्वांगसम त्रिभुज होगा। अभी तुरंत तो हम लोग प्रूव करवे किए हैं इसी तरह का। तो देखिए इसमें जो दिया गया है यही दिया गया है। क्या दिया गया है आपका कि त्रिभुज दिया गया और बी ई सी एफ बराबर है। ये देखिए बी ई आपका ये हो गया और सी एफ आपका ये हो गया। तो सिद्ध करना है कि ए बी ई, देख लीजिए ए बी ई ये त्रिभुज आप देख रहे हैं यहाँ पर, और ए सी एफ और ए सी एफ, तो हम क्या करते हैं त्रिभुज A B C sorry A B E A B E तथा त्रिभुज ए बी ई हो गया है, ए सी एफ लेते हैं, ए सी एफ को लेते हैं। तो सबसे पहली बात क्या है कि इसमें दिया गया है B E equal to C F, B E equal to इसका बी ई इक्वल टू इसका सी एफ जो है ये आपको दिया गया है। उसके बाद देखिए ये लंब है आपका, तो इसमें ए बी ई में, ए बी ई में ये कोण 90 डिग्री का है, कहने का मतलब कोण बी ई ए बराबर कोण ये आपका C F A, C F A ये 90 डिग्री है। एक कोण पता चल गया। अब कोण ए जो है दोनों में मौजूद है, देख लीजिए ये त्रिभुज बनाइएगा तो भी कोण ए आएगा इसमें, और इस त्रिभुज पर आप चलिए तो इसमें भी कोण ए आता है। तो कोण ए जो है दोनों में हमारा कॉमन है, इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि ये दोनों त्रिभुज जो है एस ए ए है ना, दो एंगल हो गया आपका, एक साइड मिला, फिर उसके बाद एंगल मिला, फिर उसके बाद एंगल मिला, तो त्रिभुज आपका ए बी ई जो है सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए सी एफ के। बाय किस रूल से, बाय ए ए, ए यहाँ पर देख लीजिए एंगल साइड एंगल।
ये आपका साइड एंगल एंगल, माफ़ करेंगे, साइड एंगल एंगल रूल से जो है ये आपका सर्वांगसम हो जाएगा। अब हमको क्या करना है, तो यही सिद्ध, यही सिद्ध करना था, यही टारगेट पर हम लोग अंतिम में पहुँच चुके हैं। तो यहीं पर हम लोग क्या लिख देंगे, प्रूव्ड लिख देंगे और हमारा काम ख़त्म, फोर के लिए ख़त्म। तो फोर यह बहुत छोटा है, इसको उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। अच्छा अच्छा, इसमें एक चीज़ और जोड़ दिया गया है, ध्यान दीजिए कि A B equal to A C अर्थात ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। हाँ, तो दूसरा नंबर में देखिए क्या कहता है कि ए बी सी जो है आपका समद्विबाहु त्रिभुज है, है ना, एक समद्विबाहु समद्विबाहु त्रिभुज है और त्रिभुज का यह सिंबल है, है ना, त्रिभुज का ये क्या है भैया, सिंबल है। तो यानी कि ए बी जो है ए सी के बराबर होगा। अभी हम लोग तुरंत प्रूव कर चुके हैं कि ए बी ई जो है, ए बी ई जो है सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी एफ के, है ना। ये हम क्या लिख देंगे कि एभव प्रूव्ड, है ना, और या तो प्रमाणित है, यह हमारा क्या है, प्रमाणित है, ऑलरेडी प्रमाणित है, हिंदी में ऐसे लिख देंगे। अब इसमें ए बी जो होगा यह आपका ए सी के बराबर होगा ना, किस रूल से, सी पी सी टी के रूल से, सी पी सी टी के रूल से, बाय C P C T rule से जो है ये दोनों बराबर हो जाएगा। अब यही चीज़ आपका दूसरा नंबर भी प्रूव्ड हो गया। तो इस तरह से यहाँ पर आके ये ख़त्म होता है। तो इसको जो है आप पहले यहाँ पर एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या नहीं तो यहाँ पर रोक कर वीडियो को लिख लीजिए। अब फिर उसके बाद यहाँ पर आप लोग रोक दीजिए वीडियो को और इसको पूरा उतार लीजिए। तो इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव में क्या कहता है कि ए बी सी और डी बी सी समान आधार बी सी पर स्थित दो समद्विबाहु त्रिभुज हैं। अब यहाँ ध्यान से देखिए, ए बी सी हो गया, किस पर बैठा है, बी सी पर ही बैठा है, यानी बी सी इसका आधार है। उसके बाद डी बी सी देख रहे हैं, डी बी सी भी जो है आपका बी सी से बी सी को मिलाकर ही बन रहा है, और ये दोनों त्रिभुज जो है आपका समद्विबाहु त्रिभुज है। कहने का मतलब कि ए बी जो है ए सी के बराबर है और डी बी जो है आपका डी सी के बराबर है। तो दर्शाइए कि कौन ए बी डी, देख रहे हैं ना, ए बी डी यहाँ पर है और ए सी डी, ए सी डी यहाँ पे है आपका, ये दोनों आपस में बराबर है। तो यही चीज़ हमरा दिया गया है। तो यहाँ पर हम लोग जो कुछ दिया गया है उसको लिख लेंगे इसी तरह से। अब इस चीज़ को हमको प्रूव करना है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सिंस ए बी सी एक कैसा त्रिभुज है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। अब हम लोग जानते हैं कि किसी त्रिभुज में बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। अब ई भुजा ई भुजा बराबर है तो इसका सम्मुख कोण ये हो गया और इसका सम्मुख कोण आपका ये हो गया। इसको मान लेते हैं ए और इसको मान लेते हैं बी। तो यहाँ पर एक लाइन लिख देंगे कि हम जानते हैं कि तो समबाहु त्रिभुज हो गया, तो इसका मतलब कि ए बी इक्वल टू क्या हो गया, ए सी हो गया। इसके बाद हम लिख देंगे हम जानते हैं कि बराबर बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण जो होते हैं, सम्मुख कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं, बराबर होते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ए बी का सम्मुख कोण ए है, यह ए जो है कोण बी के बराबर होगा। उसके बाद इस कोण को वन मान लेते हैं, इसको वन मान लेते हैं और इसको टू मान लेते हैं। उसी तरह से, उसी तरह त्रिभुज डी बी सी भी क्या है आपका, समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है। तो इसलिए हम लोग क्या लिख सकते हैं कि डी बी जो है आपका डी सी के बराबर है और डी बी का अपोजिट एंगल वन है और डी सी का अपोजिट कहने का मतलब सम्मुख, याद रखिएगा सम्मुख का जो इंग्लिश होता है वो अपोजिट होता है, याद रखिएगा, है ना, अपोजिट होता है। तो यह एंगल वन जो है एंगल टू के बराबर हो जाएगा। अब हम लोग क्या करते हैं, ई समीकरण वन और ई समीकरण दो, तो दोनों समीकरण को जोड़ देते हैं। एक और दो को जोड़ने पर, को जोड़ने पर तो जोड़ेंगे तो क्या होगा कि कोण ए जोड़ कोण वन आएगा, इसका ये वन, और राइट साइड में कोण बी और जोड़ कोण टू आएगा। अब देखिए वन और ए मिलकर, वन और ए मिलकर ए सी डी बनाता है ना पूरा, वन भी मिल जाए ए भी मिल जाए तो ये पूरा हो जाएगा, ये ए सी डी हो जाएगा, तो कोण ए सी डी हो जाएगा और ये दोनों मिलकर जो है यहाँ पर ए बी डी हो जाएगा, ए बी डी हो जाएगा। यही चीज़ तो हमको प्रूव्ड करना था कि ए बी डी जो है ए सी डी के बराबर है। अभी थोड़ा सा उल्टा है तो इसको हम लोग ए बी डी को पहले लिख देंगे, बराबर कोण ए सी डी हो जाएगा। यही हमारा क्या हो जाएगा, प्रूव्ड हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि इसको आप लोग समझ गए होंगे। अब आपका क्या काम है कि यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसके बाद जो है यहाँ पर आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बस ये थ्योरम आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमारा देखिए दिया गया है कि ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। देख लीजिए ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी बराबर ए सी है, तो ए बी और ए सी दोनों बराबर हैं। तो भुजा बी ए बिंदु डी तक इस प्रकार बढ़ाई जाती है कि बी ए को डी तक हम बढ़ाते हैं। देख रहे हैं ना, बी ए को क्या किए, डी तक बढ़ा दिए। पहले तो ए बी सी ही बना है और इसको हम बढ़ा के यहाँ ले आए। A D equal to A B, यानी ए डी जो है आपका यह ए बी के बराबर है, यानी कि ए बी ये दोनों तो पहले बराबर था, अब इसके बराबर ये हो गया, यानी कि यह तीनों जो है आपका बराबर है। दर्शाइए कि कोण बी सी डी एक समकोण है, तो कोण बी सी डी जो है यह जो कोण यहाँ पर बन रहा है समकोण होगा, यानी कि यहाँ जो आपका कोण बन रहा है ये समकोण है। और इसमें आपको दिया क्या गया है, यहाँ पर नाम लिख लेते हैं हम लोग, है ना, सी हो गया, ये आपका डी हो गया। इसमें ए से बी तक, फिर बी से सी तक और फिर ए से डी तक, माफ करेंगे, ए से बी और ए से सी, ए से सी और ए से डी, यह तीनों जो है आपका क्या है, बराबर है। तो अब हम देखिए कि हम लोग जान रहे हैं कि बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण जो होते हैं बराबर होते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि त्रिभुज ए बी सी में हम क्या देख रहे हैं कि ए बी जो है ए सी के बराबर है, तो ए बी का सम्मुख कोण, ए बी का सम्मुख कोण मान लेते हैं यह ए है और यह आपका बी है, तो कोण ए अब बराबर कोण बी हो जाएगा आपका। अभी तुरंत आप पढ़े हुए हैं इस चीज़ को। उसके बाद त्रिभुज आपका ए डी ई सी में, ए डी सी में है ना, ए सी जो है ए डी के बराबर है, ए सी जो है ए डी के बराबर है। अब इसमें ए सी का सम्मुख कोण जो है हम मान लेते हैं, यहाँ पर वन मान लेते हैं और इसको हम लोग टू मान लेते हैं। तो कोण वो ए सी का सम्मुख कोण वन हो गया और ए डी का जो है सम्मुख कोण जो है आपका टू हो गया, है ना। तो ये दोनों आपस में भी बराबर हो जाएंगे। ओके, अब हम लोग एक चीज़ जान रहे हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो होता है, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है पता है? कोणों का योग जो होता है वो 180 डिग्री होता है। तो इसलिए हम लोग कोण बी है ना, जोड़ कोण सी और जोड़ कोण डी, ये तीनों मिलाकर 180 डिग्री लिखेंगे। लेकिन देखिए कोण बी पर भी कोण स्मॉल बी है और सी पर देखिए दोनों है, कोण ए भी है और कोण टू भी है, और डी पर सिर्फ कोण वन है, बराबर कितना हो गया 180 डिग्री हो गया। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं कि बी को हम लोग ए लिख सकते हैं, बी को क्या लिख सकते हैं, ए लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया, बी के बदले में ए लिख दिया, ए को हमने छोड़ दिया, और टू के बदले में हम वन लिख सकते हैं या वन के बदले में टू लिख सकते हैं। तो यहाँ टू को छोड़ दीजिए और वन के बदले में टू लिख दीजिए। अब क्या फ़ायदा हुआ कि यहाँ टू इंटू कोण ए हो गया और टू इंटू कोण टू हो गया बराबर 180 डिग्री। तो यहाँ पर टू हम कॉमन ले लिए तो यहाँ पर कोण ए जोड़ कोण टू बच गया बराबर 180 डिग्री, यानी कि कोण ए जोड़ कोण टू यह दोनों मिलकर 180 बटा दो हो गया, यानी कि 90 डिग्री। अब ध्यान दीजिए ए और टू कहाँ है, ए और टू देखिए ए और टू यहाँ पे है ना, ये दोनों जो है आपका दोनों मिलकर ए और टू हुआ, यानी कि यह आपका क्या हो गया, ये आपका बी सी डी हो गया, यही आपका बी सी डी हो गया जिसमें ये दोनों इंक्लूडेड हैं। तो इसलिए यहाँ पर कोण बी सी डी लिख सकते हैं जो कि आपका 90 डिग्री आ गया है। और यही चीज़ हमारा क्या करना था, यहाँ पर प्रूव्ड करना था। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसे समझ गए होंगे। आप लोग जो है इसको अपनी कॉपी में लिख लीजिए, यहाँ पर वीडियो को रोकिए, उसके बाद यहाँ पर आप लोग रोकिए और उसके बाद इसको उतार लीजिए। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन में कहता है कि ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है और जिसमें कोण ए नब्बे डिग्री है, ए बी बराबर ए सी है। तो यहाँ पर देख लीजिए ए ये नब्बे डिग्री हो गया और यह ए बी जो है आपका ए सी के बराबर है, ए बी जो है ए सी के बराबर है। तो यहाँ पर सिद्ध करने के लिए क्या कह रहा है कि कोण बी और कोण सी का मान क्या होगा, इसको आपको ज्ञात करना है, है ना, इसका वैल्यू आपको निकालना है। तो हम जानते हैं कि अगर ए बी बराबर ए सी है तो हम लोग जानते हैं कि सम्मुख भुजा के बराबर भुजा के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी कि ए बी, यह ए बी का सम्मुख कोण सी हो गया तो कोण सी जो है कोण बी के बराबर हो जाएगा, है कि नहीं। क्यों? क्योंकि आ, समान, यानी ऐसे लिख दीजिए बराबर भुजाओं, भुजाओं के सम्मुख कोण जो होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं।
ठीक ना। अब देखिए तो ये चीज़ हमारा हो गया दोनों बराबर। अब हम लोग जानते हैं कि कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी तीनों कोण मिलकर कितना डिग्री का होगा, 180 डिग्री, क्योंकि एंगल सम प्रॉपर्टी है ना, एंगल सम प्रॉपर्टी यह हो गया आपका, ओके, जिसको हम लोग ये कह सकते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री के बराबर होता है। लेकिन कोण ए जो है 90 डिग्री है और कोण बी जो है आपका जो है सो हम निकालेंगे। और यहाँ पर बी और सी आपस में बराबर है, यानी कि सी के जगह पे हम बी लिख सकते हैं बराबर 180 डिग्री। टू इंटू कोण बी बराबर 180 घटाओ, ये 90 इधर चला आया तो क्या हो गया, यह 90 हो गया। इसलिए कोण बी बराबर जो है आपका क्या हो जाएगा, नब्बे बटा दो यानी कि 45 डिग्री हो जाएगा। अब बी अगर 45 हो गया तो बी और सी दोनों आपस में बराबर है, तो इसका मतलब क्या हो गया कि कोण बी बराबर कोण सी बराबर कितना हो जाएगा, 45 डिग्री। यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो हो गया, यह हमारा बन गया, सॉल्व हो गया। तो इसको आप लिख लीजिए अपनी कॉपी में। इसके बाद हमारा सबसे लास्ट प्रॉब्लम है क्या, कहता है कि दर्शाइए कि किसी समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। तो यहाँ पे ये क्या कह रहा है कि किसी समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 डिग्री का होता है। अब देखिए इसका तीनों साइड तो बराबर होता है, है ना, ये तीनों साइड क्या होता है, बराबर होता है। तो यहाँ लिखेंगे माना कि ए बी सी एक क्या है, समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज है, है ना। तो जिसमें कोण ए, ए, ए बी बराबर बी सी बराबर क्या है आपका, ए सी है, तीनों साइड बराबर है। इसका मतलब हो गया कि ए बी का सम्मुख, ए बी का जो है, अ, सम्मुख कोण कौन सा हो गया, सी हो गया। बी सी का जो है सम्मुख कोण कौन सा हो गया, ए हो गया। और ए सी का जो सम्मुख कोण है आपका बी हो गया। यह तीनों भी आपस में बराबर होगा। लेकिन हम लोग जानते हैं कि कोण ए जोड़ कोण बी जोड़ कोण सी तीनों कोण मिलकर कितना डिग्री का होगा, 180 डिग्री। और तीनों जो है बराबर है तो तीनों को हम लोग x मान लेते हैं। x क्या किया, माना लिख लीजिए, यानी कि x plus x plus x तीनों कोण इसका बराबर है, बराबर 180 डिग्री। इसका मतलब थ्री एक्स बराबर डिग्री। इसका मतलब क्या हो गया, देयरफॉर x बराबर एक सौ अस्सी बटा तीन यानी कि साठ डिग्री, यानी कि x जो है कोण A के बराबर है, कोण B के बराबर है, कोण C के बराबर है, जो कि साठ डिग्री हो जाएगा। यही हो गया हमारा, क्या हो गया, प्रमाणित हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि इसके सारे प्रॉब्लम को आप लोग ठीक तरह से समझ गए होंगे बच्चों। और आपका ये होमवर्क रहा कि इसको घर में जाके कम से कम सारे प्रॉब्लम को आप लोग दो बार बनाएंगे। कितने बार बनाएंगे, दो बार। एक बार समझ लेंगे और फिर खुद से बनाने का प्रयास करेंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को मैं विराम देता हूँ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।